सब्सक्राइब करें मेरे यूट्यूब चैनल को, साथ में बेल आइकॉन भी दबाएं, जिससे मेरे चैनल पर हर दिन अपलोड होने वाले मेरे चमत्कारी उपायों के वीडियोस की जानकारी आपको सबसे पहले मिल जाए। धन्यवाद। नमस्कार, मैं हूं वैभव नाथ शर्मा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल वैभवन। दोस्तों, आज हम लोग बात करेंगे 15 नवंबर के पंचांग, राशिफल और महा उपाय के बारे में। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं पंचांग की। विक्रम संवत 2077 मास चल रहा है कार्तिक का, तिथि कृष्ण पक्ष की अमावस्या की तिथि है, रविवार का दिन है। नक्षत्र है विशाखा, योग है शोभन और करण है नाग। और व्रत पर्व और त्यौहार की अगर बात करते हैं तो गोवर्धन पूजा और अन्नकूट की तिथि आज मनाई जा रही है। साथ ही साथ अमावस्या का संयोग भी आज बन रहा है। तो आज का जो राशिफल होगा वो बहुत ही विशेष होगा। आज मैं आपको बताऊंगा कि अन्नकूट पर आप भगवान विष्णु की कृपा प्राप्त करने के लिए, भगवान विष्णु को प्रसन्न करने के लिए राशि अनुसार क्या उपाय कर सकते हैं। तो इस क्रम में सबसे पहले बात कर लेते हैं मेष राशि की। मेष राशि वाले जातक लोगों को आप श्री भगवान विष्णु की कृपा पाने हेतु धन तथा व्यापार में वृद्धि के लिए लाभ लाल पुष्प जो है वह समर्पित करें और किसी भी एकादशी से आरंभ करके तिरालीस दिन तक प्रतिदिन एक तांबे का सिक्का नदी में प्रवाहित करें। आपको चमत्कारी परिणाम इसके मिलेंगे। आपको आज की पूजा में ओम नमो नारायणाय मंत्र का प्रयोग करना चाहिए। वृषभ राशि। वृषभ राशि वाले जातक लोगों के लिए पारिवारिक सुख शांति हेतु भगवान विष्णु को सफेद पुष्प समर्पित करें। दूध से बने हुए भोग आपको उनको समर्पित करना चाहिए और एक पीला रुमाल सदैव अपने पास रखें। अगर आपके जीवन में आप धन की कमी से जूझ रहे हैं तो भगवान विष्णु और लक्ष्मी की पूजा में दक्षिणावर्ती शंख की पूजा करें तथा उसे अपने धन रखने के स्थान पर आप रखें, आपको सफलता अवश्य मिलेगी। ओम नमो भगवते वासुदेवाय मंत्र का जाप आपको करना चाहिए। मिथुन राशि। मिथुन राशि वाले जातक लोगों के लिए किसी विशेष कार्य में सफलता हेतु चमेली और चंपा के पुष्प भगवान हरि को आप समर्पित करें। किसी भी एकादशी से आरंभ करके 11 दिन तक नियमित रूप से पीपल के वृक्ष पर आप जल चढ़ाएं और सात बार आप परिक्रमा करें। यदि आप त्रिकोण आकृति का झंडा भगवान विष्णु के किसी मंदिर में ऊंचाई वाले स्थान पर इस प्रकार लगवा देते हैं कि वह लहराता रहे तो आपका भाग्य चमक उठेगा। आपके लिए जो विष्णु मंत्र है वह है ओम विष्णवे नमः। इस मंत्र का आपको जाप और प्रयोग निरंतर करते रहना चाहिए। कर्क राशि वाले। कर्क राशि वाले जातक लोगों के लिए विद्या के क्षेत्र में लाभ हेतु सफेद पुष्प श्री नारायण को समर्पित करें। घर में पीले रंग के फूल का पौधा लगाएं और उसकी सेवा करें। यदि आपको धन लाभ की अभिलाषा है तो शाम के समय पीपल के वृक्ष के नीचे तेल का पंचमुखी दीपक जलाएं। आपके लिए विष्णु मंत्र जो है वो है ओम पुरुषोत्तमाय नमः। सिंह राशि। सिंह राशि वाले जातक लोगों को शत्रुओं पर विजय हेतु लाल पुष्प श्री योगेश्वर को समर्पित करना चाहिए। किसी भी एकादशी से आरंभ करके 21 दिन तक नियमित रूप से भगवान विष्णु के मंदिर जाएं और ब्राह्मण या किसी जरूरतमंद व्यक्ति को धन का दान आपको करना चाहिए। आपके लिए जो विशेष विष्णु मंत्र है वह है त्वमेव माता च पिता त्वमेव, त्वमेव बंधु च सखा त्वमेव, त्वमेव विद्या द्रविणम त्वमेव, त्वमेव सर्वम मम देव देव। इस मंत्र का आपको जाप और ध्यान निरंतर करते रहना चाहिए।
कन्या राशि। कन्या राशि वाले जातक लोगों के लिए लक्ष्मी की प्राप्ति हेतु भगवान विष्णु को और माँ लक्ष्मी को आपको जौ के दाने समर्पित करना चाहिए और 16 गुरुवार का अगर संभव हो सके तो आपको व्रत करना चाहिए। यदि आपको धन संबंधी कोई समस्या आ रही है तो एकादशी की रात में भगवान विष्णु को पूजा के उपरांत आप एक लाल रुमाल में नारियल बांध करके अपने गले अथवा तिजोरी के स्थान में उस नारियल को रख दीजिए, जो नारियल आप भगवान विष्णु की पूजा में समर्पित करते हैं, आपको धन लाभ होने लगेगा। आपके लिए विशेष मंत्र है श्री कृष्ण गोविंद हरे मुरारी, हे नाथ नारायण वासुदेव। तुला राशि वाले जातक लोगों को पारिवारिक सुख शांति हेतु बिल्व के पत्र जो है भगवान विष्णु और माँ लक्ष्मी को समर्पित करना चाहिए। भगवान विष्णु को गुड़ और चने की दाल का प्रसाद समर्पित करें। एकादशी की शाम के समय घर के मुख्य द्वार पर और पीपल के वृक्ष के पास तेल का दीपक जलाएं तथा उस दीपक में दो काली गुंजा डाल दें तो वर्ष भर आपको आर्थिक रूप से कोई परेशानी जीवन में नहीं आने वाली है। आपका रुका हुआ धन भी आपको जल्दी मिलने लग जाएगा। ओम वासुदेवाय नमः मंत्र का आपको जाप करना चाहिए। वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि वाले जातक लोगों के लिए सकल कार्य में सफलता हेतु विजय और सफलता के लिए लाल कनेर के पांच फूल नारायण देवता को आप समर्पित करें। घी, दही, आलू और कपूर का दान किसी ब्राह्मण को करें और ओम आंग संकर्षणाय नमः मंत्र का जाप आपको जरूर करना चाहिए। धनुराशि। धनुराशि वाले जातक लोगों के लिए सर्व सुख प्राप्ति हेतु केसर का तिलक विष्णु और लक्ष्मी जी को लगाएं। किसी मंदिर के पुजारी को भोजन कराएं। लक्ष्मी पूजा के बाद गणेश जी की प्रतिमा को हल्दी की माला धारण कराएं। इससे आपको जो भी जीवन में परेशानी आ रही है वह समाप्त हो जाएगी। आपके लिए विशेष मंत्र है ओम अंग प्रद्युम्नाय नमः। <clears throat> मकर राशि। मकर राशि वाले जातक लोगों के लिए भूमि, भवन, वाहन इत्यादि का लाभ और जीवन के समस्त सुख हेतु सफेद तिल से बने हुए पदार्थ भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी को समर्पित करें। पीली गाय को घास खिलाएं और लक्ष्मी पूजन के साथ साथ कमल के फूल का भी पूजन करें तथा बाद में इसे इस फूल को लाल कपड़े में बांध करके धन रखने के स्थान पर आप तिजोरी में या लॉकर में इसको रख दीजिए। ओम अह अनिरुद्धाय नमः मंत्र का 108 बार जाप आपको जरूर करना चाहिए। कुंभ राशि। कुंभ राशि वाले जातक लोगों के लिए रोजी रोजगार, नौकरी, व्यापार, व्यवसाय में लाभ हेतु काले तिल से बने हुए पदार्थ जो है वो भगवान विष्णु को आप समर्पित करें। ये आपके लिए बहुत ही विशेष शुभ कहा जा सकता है। हल्दी और पीले चंदन से भगवान विष्णु लक्ष्मी की पूजा करें। शाम के समय पीपल के वृक्ष के नीचे तेल के पंचमुखी दीपक जलाएं। ओम नारायणाय नमः मंत्र का जाप आप करें तो आपको फायदा अवश्य मिलेगा। मीन राशि। मीन राशि वाले जातक लोगों के लिए सर्व कार्य विजय हेतु पीले पुष्प से भगवान नारायण की पूजा आराधना आपको करना बहुत ही शुभता प्रदान करेगी।
केसर के तिलक लगाएं, स्फटिक श्री यंत्र की पूजा करें और उस पर रोज गूगल की धूप आप जरूर दिखाएं। एकादशी की रात में लाल चंदन और केसर घिस करके उससे रंगा हुआ सफेद कपड़ा यदि आप अपने गले और तिजोरी में बिछाते हैं और उस पर आप अपने धन वगैरह सोने चांदी जब हीरे जवाहरात जो कुछ भी आप रखते हैं वो रखेंगे तो आपकी समृद्धि में हमेशा वृद्धि होती रहेगी और आकस्मिक धन हानि के अवसर आपके जीवन में फिर नहीं आएंगे। आपके लिए विशेष मंत्र है ओम नारायणाय विद्महे वासुदेवाय धीमहि तन्नो विष्णु प्रचोदयात्। तो दोस्तों ये तो बात रही बारह राशि की। हम लोगों ने जाना कि किस प्रकार अन्नकूट की तिथि में आप जो है कुछ उपाय करके लाभ ले सकते हैं। अब हम लोग जानेंगे अन्नकूट के दिन आजमाए जाने वाले 21 ऐसे टोटके जो साल भर आपको धन का लाभ कराते हैं। धनवर्षा इन उपायों को करने के बाद होती रहती है। आइए जानते हैं क्या है ये टोटके। दीपावली का पांच दिन का त्यौहार सिद्धि और साधना का पर्व माना जाता है। अन्नकूट भी इसमें से एक बहुत ही महत्वपूर्ण तिथि है, इसलिए इस दिन को तांत्रिक से लेकर के गृहस्थ तक बहुत ही खास मानते हैं। सदियों से तांत्रिक जहां इस दिन तंत्र मंत्र की सिद्धि करते आए हैं, वहीं गृहस्थी वाले लोग जो है वो टोटके और पूजा पाठ से अपनी आर्थिक परेशानियों को दूर करने का उपाय करते हैं। आप भी अन्नकूट के मौके पर इन इक्कीस उपायों में से अपनी सुविधा के अनुसार ग्यारह, बारह जो भी टोटके कर सके, पाँच, सात कुछ भी कर सके तो उससे आपको फायदा अवश्य मिलेगा। बहुत ही सरल टोटके हैं, क्या करना है आइए जान लेते हैं। अन्नकूट की शाम को साबुत उड़द, दही और सिंदूर ले करके पीपल के पेड़ की जड़ में रखें और एक दीपक जलाएं। कहते हैं इससे आय में वृद्धि के बहुत अच्छे योग बन जाते हैं। दूसरा उपाय ये कि जल्दी अचानक धन लाभ के लिए अन्नकूट की शाम को किसी बरगद के पेड़ की जटा में गांठ लगाएं। धन लाभ मिलने के बाद इस गांठ को आपको खोल देना चाहिए। अन्नकूट की रात हत्थाजोड़ी में सिंदूर लगा करके धन रखने के स्थान पर रखें, आय बढ़ेगी और अनावश्यक खर्चों में कमी आएगी। गन्ने की जड़ को ला करके लाल वस्त्र में लपेट करके उस पर सिंदूर और लाल चंदन लगाएं और उसे धन तिजोरी या धन रखने के स्थान पर अगर आप रखते हैं तो आपको फायदा अवश्य मिलता है। देवी लक्ष्मी की पूजा के समय गोमती चक्र को पूजा की थाली में रख करके माता की पूजा करें। पूजा के बाद गोमती चक्र को तिजोरी में रखने से धन बढ़ता है। अन्नकूट की रात उल्लू की तस्वीर तिजोरी पर लगाएं। माना जाता है कि उल्लू हर पूर्णिमा को पीपल के चक्कर लगाता है जहां लक्ष्मी जी विराजती हैं। कहते हैं कि उल्लू की तस्वीर यहां पर होने से देवी लक्ष्मी का वास आपकी तिजोरी में होने लगता है। अन्नकूट पूजन के समय एकाक्षी नारियल की भी पूजा करें और इसे हमेशा देवी लक्ष्मी के साथ पूजा स्थान में रखें। लक्ष्मी पूजन में पीले रंग की कौड़ियों का प्रयोग करें, इससे देवी लक्ष्मी जल्दी ही प्रसन्न होती हैं। अन्नकूट के दिन पीपल के पत्ते पर कुमकुम लगा करके उस पर लड्डू रखें और हनुमान जी को भोग लगाएं। इससे आय में आ रही जो भी बाधा और विघ्न होते हैं वो दूर हो जाते हैं।
अन्नकूट की मध्य रात्रि के बाद घंटी बजाएं, कहते हैं इससे नकारात्मक शक्तियां और दरिद्रता घर में फिर ठहरती नहीं है। अन्नकूट की रात चांदी की कटोरी में कपूर जला करके देवी लक्ष्मी की आरती करना धन वृद्धि में सहायक उपाय माना जाता है। स्फटिक का श्रीयंत्र लाल कपड़े में लपेट करके तिजोरी में रखना चाहिए। अन्नकूट के दिन किसी मंदिर में झाड़ू का दान करते हैं तो आपको फायदा अवश्य मिलता है। अन्नकूट की मध्य रात्रि में चौराहे पर दीपक जला करके रख के आए, लौटते समय पीछे मुड़ करके आपको देखना नहीं चाहिए। लक्ष्मी माता की मूर्ति के सामने नौ बाती वाला दीपक जलाएं और दीपक जलाने के लिए घी का प्रयोग करें। इसे कह, इससे कहते हैं कि जल्दी ही धन लाभ मिलने का ये टोटका है और आर्थिक उन्नति के मामले में ये बहुत ही चमत्कारी माना जाता है। काली हल्दी देवी लक्ष्मी को अर्पित करें और पूजा के बाद हल्दी को लाल कपड़े में बांध करके धन रखने के स्थान में आपको रखना चाहिए। अन्नकूट की रात पीपल के पत्ते पर दीप जला करके जल में प्रवाहित करने से आर्थिक समस्याओं से मुक्ति मिलती है। तुलसी के पौधे पर लाल रंग के, लाल या पीले रंग के वस्त्र चढ़ाएं और इसकी जड़ में एक देसी घी का दीपक आप अगर लगाएं, ये उपाय जो है आपके सौभाग्य का, सुख का बहुत ही चमत्कारी टोटका होता है और दीपक ऐसा लगाना चाहिए जो रात भर वो जलता रहे। अन्नकूट पर माँ लक्ष्मी का पूजन करने के बाद काले तिल हाथ में लेकर के घर के सद, सभी सदस्यों के सिर के ऊपर से सात बार घुमा करके बाहर की तरफ फेंक दें। ऐसा माना जाता है कि इससे धन हानि जो अचानक हो रही होती है वह रुक जाती है। किसी सुहागिन स्त्री को सुहाग की सामग्री का दान करना भी बहुत चमत्कारी टोटका अन्नकूट के दिन या दिवाली के पांच दिनों के पर्व के बीच में किसी भी दिन करना बहुत ही शक्तिशाली उपाय माना जाता है। अन्नकूट पूजन के समय में अपामार्ग की जड़ देवी लक्ष्मी के पास रखें और पूजा के बाद उसे अपने दाहिनी बाजू में आप धारण कर लें। महिलाओं को बाईं बाजू में बांधना चाहिए, इससे कार्य और धन में आने वाली बाधा दूर होती है और नजर दोष का जो प्रभाव होता है उससे भी आपको मुक्ति मिल जाती है। तो दोस्तों, आशा करता हूं कि ये जो सरल सरल उपाय, छोटे छोटे उपाय और टोटके आपको मेरे यूट्यूब चैनल से प्राप्त होते हैं, ये निश्चित ही पसंद आते होंगे। आप सभी से बार बार आग्रह है कि जब भी आप मेरे वीडियोस देखते हैं तो इनको लाइक और शेयर ज़रूर करें और आपने अगर अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करिए। इसी शुभकामना के साथ कि आपका दिन शुभ हो। मुझे आज्ञा दीजिए और देखते रहिए मेरा यूट्यूब चैनल वैभवन। नमो नारायण।
मित्रों, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल वैभवन। हर दिन अपलोड होने वाले मेरे चमत्कारी टोटकों के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और टाइमली अपडेट्स के लिए बेल आइकॉन को भी दबाएं, जिससे नए वीडियोस की जानकारी आपको समय से प्राप्त हो सके। धन्यवाद। मित्रों, यदि आप अपनी किसी भी व्यक्तिगत समस्या के लिए मुझसे परामर्श और समाधान चाहते हैं, यानी आप अपनी किसी भी पर्सनल प्रॉब्लम के लिए मुझसे कंसल्टेशन और रेमेडीज चाहते हैं, तो उसके दो तरीके हैं। टेलीफोनिक कंसल्टेशन, फ़ोन पे बात करना, और दूसरा फेस टू फेस यानी पर्सनल मीटिंग के करना। आप हमें फ़ोन के माध्यम से, ईमेल और WatsApp के माध्यम से अपॉइंटमेंट बुक कर सकते हैं। हमारा नंबर है triple nine zero seven two four one three one. आपको दो नंबर दे रहा हूँ, इन दोनों नंबर पे WatsApp अवेलेबल है, आप WatsApp करें। Nine eight one eight three double zero one four six ये हमारे ऑफिस का दूसरा नंबर है। अगर आप हमें ईमेल करना चाहते हैं तो आप हमें ईमेल कर सकते हैं। हमारी ईमेल आईडी नोट कर लीजिए, S H A R M A Dot Vaibhava V A I B H A V A at the rate Gmail dot com पर। इस पर आप हमें ईमेल भी कर सकते हैं। मित्रों, आजकल फ़ोन कॉल्स बहुत ज़्यादा हैं और मुझे भी मालूम है आप लोग कॉल करते हैं, फ़ोन रिसीव नहीं होता तो आप भी निराश होते हैं। ऐसे में ईमेल और WatsApp करना सबसे बेहतर तरीका है। धन्यवाद।